मेरे प्यारी देश वाथियों, हमने पिछले दिनों देखा है, एक दोर ताकत का हमने अनुभव किया है, और वो है भारत में एक सामुई चेतना का पुनर जागरन हुआ है। एक सामुई चेतना का पुनर जागरन आधादी के इतने संगर्श मैं से जे अम्रत था, वो अब संज्वया जा रहा है, संकलित हो रहा है, संकल्प में परिवर्तित हो रहा है, पुर्षाट की प्राकास का जुड़ रही है और सिद्धी का मार्ण नजर आ रहा है। यह चेतना, मैं समझता हूँ कि चेतना का जागरन, यह पुनर जागरन, यह हमारी सबसे बड़ी अमानत है, और यह पुनर जागरन बेखिये, तस अगस्तक लोगों को पता तक नहीं होगा शायद, देश के भीतर कौन सी ताकत है। लेकिन पिछले तीन दिन से, इस प्रकर से तिरंगे जंडे को लेकर के, तिरंगा की यात्रा लेकर के दस चल पड़ा है। बड़े बड़े सोशल साइंस के एकपर्ट्स, यह भी शायद कल पना नहीं कर सकता है कि मेरे भीतर के अंदर, कितने मेरे देश के भीतर, कितना बड़ा सामर्द हैं, एक तिरंगे जंडे ने दिखा दिया है। यह पुनर चेतना, पुनर जागरन का पल है। यह लोग समझ नहीं पाए हैं। जब देश जंता कर्भ्यू के लिए हिंदुस्तान का हर कोना निकल परता है, तब उस चेतना की अनुभूती है। जब देश ताली ठाली बजा करके कोरोना वारियर के साथ कंद से कंदा मिला करके खड़ा हो जाता है, तब चेतना की अनुभूती होती है। जब दियां जला करके कोरोना वारियर की शुब काम बना देने के लिए देश के निकल पड़ता है तब उस यह तना की अनुभूती होती है दुनिया कोरोना के कालखन में वैक्सिन लेना या न लेना वैक्सिन काम का है नहीं है उस उल्जन में जी रहा था उस समय मेरे देश के गाउं गरीब भी दो सो करोड डोज दुनिया को चौका देने वाला काम करके दिखा देते हैं यहीं चेतना है यहीं सामर्थ है इस सामर्थ ने आज देश को एक नई टाकत दी है मेरे पहरे भाईयों बहनों 301 महत्वकून सामर्थ है मैं देख रहा हूं जैसे एस्प्रिसनल सोसाइटी जैसे पुनर जांगरन वैसे ही आजादी के इतने दसकों के बार पूरे विश्व का भारत की तरफ देखने का नजरी अब बदल चुका है विश्व भारत के तरफ गर्व से देख रहा है अपेच्छा से देख रहा है समस्याओं का समाधान भारत की धर्ती पर दुनिया खोजने लगी है दोग्यों विश्व का ये बरिलाव विश्व की सोच में ये परिवर्तन पकत्तर साल के हमारी अनुभाव यात्रा का परणाम है हम जिस प्रकार से संकल्पों लेकर चल पड़े हैं दुनिया इसे देख रही है और आधिर कर विश्व भी उमीदे लेकर के जी रहा है उमीदे फुरे करने का सामर्त कहां पड़ा है वो उसे दिखने लगा है मैं इसे इत्तरी शक्ती के रुपे देखता हूँ तीन सामर्थ के रुपे देखता हूँ और ये त्री शक्ती है एस्पिरेशन की पुनर जागरण की और विश्व की उमीदों की और इसे पुरा करने के लिए हम जानते हैं दोस्तों आज दुनिया में एक भी स्वाज जगने में मेरे देश वास्यों की बहुत बढ़ी भूमी का है एक चोटीस करोर देश वासयों ने ककती है नीतियों में कैसा सामर्द होता है उन नीतियों पर विश्चों का कैसे भरोदा बनता है यह भारत ने दिखाया है और दुनिया भी इसे समझ रही है और हम जब राज नितिक स्थिरता हो नीतियों में गति शिलता हो निर्ड़ों में तेजी हो सर्व व्यापकता हो सर्व समाज विश्चता हो तो विकास के लिए हर कोई भागिदार बनता है हमने सबका साथ सबका विकास का बंत रहे करके हम चले थे लेकिन देखते ही देखते देश वाज्यों ने सबका विश्वार और सबका प्रयास से उसमें और रंग भर दिये हैं और इसलिए लिए हमने देखा है हमारी सामुहिक स्वक्ती हमारे सामुहिक सामर्ते को हमने देखा है आजाती कमुरू पहुत जिस प्रकार्ट छीमेर में 75 अजेत्र अमरित फ्रवर बनाने का अभ्याद चल रहा है गाउं गाउं के लोग जुढ रहें कार सेवा कर रहें अपने प्रेतों से अपने गाउं में जल सवरोचंड के लिए बड़ा भ्यान चला रहे हैं और इसलिए भाईयों बैनों चाहे स्वच्छता का भियान हो चाहे गरीबों के कल्यान का काम हो देशाज पूरी शक्तिश आगे बढ़ रहा है